केले को यह पाउं से यहां पर लोग कोचल रहे हैं मैला है कोचल रही है यह आज आपको बताने वाले और इससे क्या फायदा हो रहा है आप देखो यहां पर यह पानी आपको देख रहा है कैसे बनाना है और इससे क्या फायदा हो रहा है यह भी बताऊंगा मैं आपको और इस करेला लेना है केला मत ले आना आप लोग क्या करते इसको मैस कर लेते मैस नहीं करना है कहीं पे भी आपको इस तरीके से काड़ना है यह होगा क्या कि जब आप इसे पैरों से मसलों के ऐसे ऐसे कुछलों के तो यह अपने आप ही मैस हो जाएगा और उसका फाइदा क्या होगा यह मताहिंगे आपको है करेला काट रहे है और इस इस तरीकह से नीम के पत्ते और क्सक्वाइब में बाद टूबे कितने डालना है कि आपके तलवे डूब जाने चाहिए इस तरीके से डाल दी अब क्या करना है इसको मतना स्टाट करना है अब कई लोग सोच रहे होंगे कि यह लोग करतो रहें लेकिन इससे होने वाला क्या है आप लोग ने कभी करके देखा हो तो यह बताना और इसका आपक इससे क्या होगा इनके किसी के करवापन आया तरो कर रहे होई आपके कहा है तो सब्सक्राइब और किसी को 15 मिंट में आ सकता है किसी को 40 में तोग्सिन कितने बरे हुए है इस पे टेपेंड करता है जितने टॉक्सिन कम होंगे उतने जल्दी आ गया तो आप लोग समझ जो आ रहा है यह जाग इसलिए आ रहा है को कि यह टॉक्सिन निकल रहे बॉडी के और जब भी कोई सी चीज को मैस करते तो जाग तो करेंगा यह आपको कितनी रहोगी करते हुए जो उसके रिफ्लेक्स पॉइंट्स है जो आपके बॉडी में वापिस जाके रियाक्त करते हैं यह बिल्कुल यह हमारे सिखाने का असर है यह करनाल बस के वीडियो का असर है कि लोगों को पता चल रहा है कि अगर आप ऐसे रोज करोगे त इनकी चार-चार सो सुगर से ली गई थी वो इससे सौपे आ गई है रोज आप घर में करना इस्टायर करोगे तो फाइदा ज्यादा होगा और बॉडी के टॉक्सिंस ब्लड को प्रिफाइव करने के लिए आप इसको आसानी से अपने घर में कर सकते हो मेरा नाम मैंक पूर मुझे मिलने के लिए परनाल प्राइव